रामनगर में प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और हरिद्वार के सांसद डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक के लोक निर्माण विभाग के विश्राम गृह में पहुंचने पर पार्टी कार्यकर्ताओं ने उनका जोरदार स्वागत किया। इस दौरान डॉक्टर निशंक ने कहा कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में केंद्र सरकार के आठ वर्ष का कार्यकाल पूरा हो गया है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री के इस कार्यकाल से देश भर की जनता खुश है। साथ ही उन्होंने प्रदेश के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की उपचुनाव में हुई ऐतिहासिक जीत पर भी प्रदेश की जनता का आभार जताते हुए कहा कि मुख्यमंत्री की इस ऐतिहासिक जीत ने देश में रिकॉर्ड बना दिया है।
मोदी जी के आठ साल पूरे होने पर इनको बधाई देने के लिए आया हूँ यहाँ पर। और मैं सोचता हूँ सुशासन, सेवा और समर्पण का जिस तरीके से उन्होंने एक अद्भुत उदाहरण प्रस्तुत किया, न केवल हिंदुस्तान के अंदर बल्कि पूरी दुनिया के अंदर, इससे हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा भी गौरवान्वित महसूस होता है कि हमको देश का एक ऐसा प्रधानमंत्री मिला है जिसने हिंदुस्तान की पहचान को पूरे विश्व के फलक पर श्रेष्ठतम किया है। और हमारे इस प्रदेश के बहुत ही सुयोग्य और लोकप्रिय मुख्यमंत्री जिस तरीके से उन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा, शायद इस रिकॉर्ड को कोई भविष्य में तोड़ पाएगा नहीं तोड़ पाएगा, बहुत मुश्किल होगा।
केंद्रीय राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार जितेंद्र सिंह रविवार को Dehradun बीजेपी कार्यालय पहुंचे। केंद्र सरकार के आठ साल के कार्यकाल पर उन्होंने सरकार की उपलब्धियों को गिनाया। उन्होंने कहा कि विश्व के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में आठ सालों में देश ही नहीं बल्कि विदेशों में भी भारत का गौरव बढ़ा है। इन आठ सालों में मोदी सरकार ने युग परिवर्तन के साथ ही नई संस्कृति को जन्म देकर न्याय का फर्ज भी निभाया है। यही कारण कि आज नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता बढ़ती जा रही है।
प्रधानमंत्री के रूप में श्री नरेंद्र मोदी जी के आठ वर्ष का कार्यकाल पूरा होने के उपलक्ष्य पर देश भर में इस प्रकार का सेवा, सुशासन, गरीब कल्याण को लेकर के कार्यक्रम प्रारंभ किया गया है। हर स्तर पर, जिला स्तर पर, प्रदेश स्तर पर, केंद्रीय स्तर पर, मंडल स्तर पर, नीचे तक हमारे कार्यकर्ता इस प्रकार के कार्यक्रम कर रहे हैं। और उसका उद्देश्य ये है कि एक तो जो लोग इसके लाभार्थी हैं या लाभार्थी हो सकते हैं, जिन तक ये योजनाएं जनहित की पहुंचनी चाहिए, उनको इसकी जानकारी मिले और इसका वो पर्याप्त लाभ ले सके।
उदयपुर राजस्थान में हुए कांग्रेस के संकल्प शिविर का क्रियान्वयन अब राज्य के सभी जिलों में कांग्रेस करने जा रही है। कांग्रेस पार्टी ग्यारह से चौदह जून तक सभी जिलों में अपने जिला स्तरीय नेताओं के साथ मंथन करेगी। पार्टी हाईकमान के द्वारा सभी प्रदेशों में इस तरह के क्रियान्वयन शिविर आयोजित करवाए जाने को कहा गया है। क्रियान्वयन शिविर के समन्वयक सूर्यकांत धस्माना ने कहा कि नव संकल्प ऐलान को ग्रास रूट तक पहुंचाने के लिए जिला स्तरीय कार्यशाला आयोजित की जाएंगी।
उदयपुर में जो नव संकल्प ऐलान हुआ है, उस नव संकल्प ऐलान को ग्रास रूट तक पहुंचाने के लिए जो चुनौतियां हमारे देश के सामने इस समय खड़ी हैं, महंगाई हो, बेरोजगारी हो, कृषि के सवाल हो, सार्वजनिक उपक्रमों को बेचने का मामला हो, देश को धार्मिक आधार पर विभाजन करने का एक बार फिर से कुप्रयास किया जा रहा हो, इन सब के खिलाफ कांग्रेस कार्यकर्ता किस प्रकार से अपने को संगठित करके लड़ाई लड़ेंगे, इसके लिए हमने पहले राज्य स्तर पे एक व दो जून को कार्यशाला करी। अब हम जिला स्तरीय कार्यशालाएं ग्यारह जून से चौदह जून को करने जा रहे हैं। नव संकल्प क्रियान्वयन कार्यशालाएं राज्य के प्रत्येक तेरह जनपदों में से हर प्रशासनिक जनपद में आयोजित की जा रही है। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष करण महाराज जी ने प्रत्येक जनपद के लिए प्रभारी नियुक्त किए हैं, मुख्य प्रवक्ता नियुक्त किए हैं। सब लोग जाकर के इन कार्यशालाओं को करेंगे।
विश्व पर्यावरण दिवस पर पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने राजपुर के कैरवान गांव में पौधा रोपा। चार साल पहले मुख्यमंत्री रहते हुए उन्होंने रिस्पना नदी के पुनर्जीवन के लिए इसी कैरवान गांव में स्कूली बच्चों, वन विभाग और जन सहयोग से पौधरोपण किया था। आज यहां पर सुंदर हरा भरा जंगल विकसित होते देख पूर्व मुख्यमंत्री काफी खुश भी नजर आए। इस दौरान एक गोष्ठी का भी आयोजन किया गया, जिसमें पूर्व सी एम त्रिवेंद्र सिंह रावत ने बतौर मुख्य अतिथि शिरकत की। Dehradun में विश्व पर्यावरण दिवस पर सी एस I R भारतीय पेट्रोलियम संस्थान ने कार्यक्रम का आयोजन किया। कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि केंद्रीय राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने शिरकत की। इस मौके पर निदेशक पेट्रोलियम संस्थान डॉक्टर अंजन रे ने बताया कि बायोडीजल प्रोग्राम को उत्तराखंड के गांव तक ले जाने के लिए पूरा कार्यक्रम तैयार है। हम चारधाम यात्रा मार्गों में भी इसको जोड़ रहे हैं। साथ ही पेट्रोलियम संस्थान के वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर जयदीप त्रिवेदी ने कहा कि हमारा प्रयास ईंधन की कमी को दूर करने का है।
हम लोग ऋषिकेश में जो चारधाम यात्रा के जितने होटल हैं, हलवाई हैं, सबसे हम बात कर रहे हैं और हमारा इरादा है कि हमारे पास चार धाम हैं, हर धाम के लिए हज़ार लीटर डीजल का खपत हम कम करेंगे बायोडीजल के द्वारा। जब देश में ये चारों ओर फैल जाएगी आइडिया, तो हम समझते हैं कि शायद सिर्फ हलवाई और होटल नहीं, पर हर घर में हम लोग जो कंपनी तेल बेचते हैं उनको हम प्रोत्साहित करना चाह रहे हैं कि हर घर में एक जेरी can they दें, जब पाँच लीटर तेल अपशिष्ट मिल जाए उसमें, उसको लेकर आधा लीटर तेल उनको ताज़ा दे दें। तब इसमें क्या तेल खरीदने की मगजमारी नहीं है, जो अपशिष्ट तेल है उसका दुरुपयोग नहीं होगा। आपको मालूम है कि अपशिष्ट तेल का दुरुपयोग हो सकता है। तो ये सब चीज़ें एक साथ लाकर एक ही इकोसिस्टम में देश के जहाँ जहाँ भी लाभ पहुँचाना है, उसको करने के लिए इन्होंने हमें मार्गदर्शन किया।
जी, C S I R I I P ने एक नया तकनीक बनाया है, इसको नाम दिया है रूम टेम्परेचर बायोडीजल प्रोसेस, मतलब सामान्य तापमान पर बायोडीजल बन जाता है इसमें। तो नॉर्मल जो बाकी लोग बनाते हैं बायोडीजल, उसमें बहुत ज़्यादा हीटिंग की ज़रूरत होती है, मिक्सिंग करनी पड़ती है, लेकिन हमारा जो प्रोसेस है इसमें सामान्य कक्षा तापमान पर रिएक्शन हो जाती है। और हमने इसको जो पूरा इनिशिएटिव है इसको नाम दिया है गांव-गांव में बायोडीजल। और इसमें क्या है, हम Dehradun और जो लोकल एरिया है पूरा, उससे यूज कुकिंग ऑयल, बचा हुआ खाद्य तेल इकट्ठा कर रहे हैं और इस खाद्य तेल से हम अपने आई I P के प्रोसेस से बायोडीजल बना रहे हैं। तो खाद्य तेल हमें मिल जाता है करीब बीस रुपए प्रति लीटर में और हमारी जो प्रोसेस की कॉस्ट है वो करीब बीस से पच्चीस रुपए प्रति लीटर है, तो पचपन रुपए प्रति लीटर में बायोडीजल बन के तैयार हो जाता है। इसके लिए हमने छोटे यूनिट्स बनाए हैं जो गांव-गांव में हम लगा सकते हैं।
पिथौरागढ़ में विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर जिले के विभिन्न क्षेत्रों में कार्यक्रमों का आयोजन किया गया, जिसके चलते डीडीहाट में नगरपालिका परिषद के द्वारा वृहद कार्यक्रम किया गया, जहां वृहद पौधरोपण अभियान चलाने के साथ ही कूड़ादान वितरण भी किया गया। इस अभियान में वन विभाग, पुलिस और विभिन्न संगठनों के लोग मौजूद रहे। नगरपालिका अध्यक्ष कमला चुफाल ने लोगों से पर्यावरण संरक्षण के लिए आगे आने की अपील करते हुए पौधों का भी संरक्षण करने की अपील की।
आज के दिन ने हमने एक वृद्ध कार्यक्रम रखा और उसमें हमने डस्टबिन भी वितरित किया हमारी जनता को, ताकि उसमें जनता गीला और सूखा कूड़ा एकत्रित करके सफाई व्यवस्था को सुचारू कर सके। और हमने वृद्ध रूप में वृक्षारोपण कार्यक्रम किया हमारी डीडीहाट की जनता के साथ मिलके। और आगे भी हम लोगों ने हमने लोगों से निवेदन किया कि आप इसमें हमारा सहयोग करें, पौधों को संरक्षित करने में और अपने नगर को स्वच्छ व सुंदर बनाने में हमारा सहयोग करें।
टिहरी झील इन दिनों पर्यटकों से गुलजार है, जिससे बोट व्यवसायियों के साथ ही स्थानीय व्यापारियों में भी खुशी है। गर्मी से निजात पाने के लिए और लहरों के रोमांच का लुत्फ उठाने के लिए पर्यटक दूर दराज से टिहरी झील पहुंच रहे हैं। पिछले दो साल कोविड के चलते टिहरी झील बोट व्यवसायियों को खासा नुकसान झेलना पड़ा था, लेकिन अब पर्यटकों की आवाजाही शुरू होने से टिहरी झील बोट व्यवसायियों को उम्मीद जगी है।
शायद मुझे लगता है कि जो अभी थोड़ा सा कोई वो हैजार्ड हुआ था शायद, उसकी वजह से तो थोड़ा दिक्कत हुई थी, बाकी वैसे ओवरऑल ठीक है, बहुत अच्छा है।
इस जून के महीने में टूरिस्ट काफ़ी रहता था, पर उतना नहीं है जितना हमें हर साल मिलता था। पर वीकेंड पे अच्छा टूरिस्ट आ रहा है इस बार। इस टाइम की हमें जो कोविड में नुकसान हुआ है उसकी भरपाई कुछ कुछ हद तक हमारी भरपाई हो जाए।
रामनगर में विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर गर्जिया मंदिर के क्षेत्र में तरंगी रिजॉर्ट के कर्मचारियों ने सफाई अभियान चलाया। इस मौके पर रिजॉर्ट के सी ई ओ राहुल ने कहा कि पर्यावरण दिवस का दिन हमें याद दिलाता है कि तमाम जरूरी चीजों के साथ हमारा फर्ज पर्यावरण को सुरक्षित रखना भी है। उन्होंने कहा कि गर्जिया मंदिर क्षेत्र और नेशनल हाईवे एक सौ इक्कीस पर सफाई अभियान चलाया गया, जिसमें प्लास्टिक की बोतलें, पैकेट और अन्य सामानों को उठाकर पर्यावरण से दूर कर नष्ट किया गया।
वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे है और इस बार दो हज़ार बाईस का थीम भी है ओनली वन अर्थ, और इस बार कंट्री स्वीडन जो है होस्ट कर रही है, पूरा फोकस की हुई है, कलेक्टिवली ट्रांसफॉर्मेटिवली एक एक्शन लिया जा रहा है ग्लोबल स्केल पे सॉइल के लिए, हमारे और नेचर के लिए। इस बार थीम भी है कि हम जो लाइफ जी रहे हैं उसको नेचर के साथ ब्लेंड करके जिएं, नेचर को कंसीडर करें। इसको मद्देनज़र रखते हुए आज हम लोगों ने तारंगी रिजॉर्ट ने कई जगह पे प्लांटेशन किया है। इसके अलावा हमने क्लीनिंग ड्राइव एक्टिव रखा गर्जिया माता टेम्पल पे। आज काफ़ी भीड़ है और मैं ये अवेयरनेस इस कॉर्बेट में अभी देना चाहता हूँ कि कॉर्बेट में अगर दो सौ से ऊपर रिजॉर्ट हैं, सारे लोग ये कर सकते हैं। हफ्ते में एक दिन या महीने में एक दिन, ये भी एक यहाँ के लोगों के लिए काफ़ी मददगार साबित होगा।
हरिद्वार के सप्तऋषि परमार्थ घाट में स्नान करते हुए गुजरात का एक युवक डूब गया था। रविवार को एस डी आर एफ के जवानों ने उसका शव बरामद कर लिया। चार जून को ये युवक यहां पर डूबा था, जिसके बाद एस डी आर एफ उसकी तलाश कर रही थी। बेरीनाग में रविवार को विश्व पर्यावरण दिवस के उपलक्ष्य में मुवानी घाटी के भंडारी गांव रजवार में खुल रहे स्टोन क्रशर के विरोध में हस्ताक्षर अभियान चलाया गया। मुवानी के क्षेत्र पंचायत सदस्य कमलदीप ने बताया कि क्रशर की वजह से मुवानी में प्रदूषण फैलेगा, जिस वजह से महामारी फैल सकती है। व्यापार संघ अध्यक्ष शोभन कार्की ने भी कहा कि क्रशर लगने से भविष्य में पशुओं के चारे की समस्या से लेकर प्राकृतिक स्रोत सूखने तक का खतरा बना रहेगा।
आज विश्व पर्यावरण दिवस के उपलक्ष्य में मुआनी घाटी में लग रहे स्टोन क्रेशर के विरोध में समस्त क्षेत्रवासियों ने एक स्वर में विरोध किया है और क्षेत्रवासियों का कहना है कि इस स्टोन क्रेशर से मुआनी कस्बे में और बोकटा गांव में धूल से प्रदूषण होगा और ध्वनि प्रदूषण भी साथ में होगा, जिससे महामारी फैलने का खतरा है और साथ ही मवेशियों के चारे के लिए भी गहरा संकट इसमें आ सकता है, जिसके विरोध में आज हस्ताक्षर अभियान चलाया गया और ये हस्ताक्षर अभियान यूं ही जारी रहेगा और स्टोन क्रेशर को मुआनी क्षेत्र की समस्त जनता के सहयोग से जल्द ही बंद करवा दिया जाएगा।
नारायणबगड़ विकासखंड के मी गधेरा बाजार में चेन वाली भारी भरकम पोकलेन मशीन नियम विरुद्ध दिन दहाड़े ग्वालदम कर्णप्रयाग राष्ट्रीय राजमार्ग पर चलाई जा रही है, जिससे बी आर ओ की हॉटमिक्स सड़कों को नुकसान हो रहा है और बाजार में जाम की समस्या भी खड़ी हो गई है। लेकिन हैरानी वाली बात यह कि बी आर ओ के ओ सी एम सिंह को इस बारे में अभी तक जानकारी नहीं है।